देखें, अक्षाब्ध है जन्जट, तो इस दूडियो में जन्जट को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या आर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे, एक्सामपल से सिंटेंसेस में शब्ध को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे, तो चली विडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं शब्ध को, क्या मतलब होता है जन्जट का, देखें हम जन्जट बोलते हैं उल्जन को, मतलब उल्जन, परिशानी, समसिया, कठिनाई जटिलता, संकट, दिक्तत, बाधा, बखेडा, कष्ट, भाव, चक्र, खट-खट, दंदफंद, उपदर्व, जन्जाल, दुश्वारी, मुश्किल, अलचन, असुईधा, मतलब जन्जट इंग्लिश में जन्जट को बोलते हैं दिफिकल्टी, चैलेंज, वोरी, वोरिमेंट, बोदर, बोदरेशन, मेस, ट्रॉबल, प्रॉब्लम, इश्यू, टॉइल, टॉइलिंग, हैड़ेक, एटिसी, मतलब और भी इंग्लिश में इसके वर्ट्स हो सकते हैं चलें इस शब्ट को sentences में use करके अच्छी तरह से समझते हैं, जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से इस शब्ट को प्रियोग करेंगे, कि मैं कहना चाहूंगा कि आपने मुझे इस जन्जट में फसाया है, मतलब एंग्लिश में I would like to say that you have got me into this mess, तो mess का मतलब जन जन्जट, दूसरा example है कि मुझे यहां आकर तुम्हें इस जन्जट में नहीं डालना चाहिए था, मतलब एंग्लिश में I should not have come here and got you into this mess, ठीक है तो मिद आपने जन्जट शब्ट को इंग्लिश और हिंदी में example के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है, थैंक्स ओर वाचिंगार्डिस्क